नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम रुपेश जाधव है। Wisdom Jobs में आप सब लोगों का स्वागत है। आज मैं एक जॉब नोटिफिकेशन लेके आया हूँ जो है नेट एग्जाम से, but it is for CSIR। Okay, इसके पहले मैं एक जॉब नोटिफिकेशन बना चुका हूँ जो NTA की तरफ से ही था, नेशनल टेस्ट एजेंसी की तरफ से। नेट के जो 84 सब्जेक्ट्स है उसके लिए नेट की एग्जाम थी उसके लिए, बट ये CSIR की तरफ से है, कुछ चुनिंदा सब्जेक्ट्स के लिए रहेगा। ओके, तो चलिए देखते हैं किस तरह का जॉब नोटिफिकेशन है। जैसे कि कहा मैंने कि नेट एग्ज़ाम जो रहती है वो यूजीसी कंडक्ट करती है, university grant commission. Okay, but ये जो वाली है ये है CSIR के लिए। सब्जेक्ट देख लेते हैं कौन से कौन से इसमें डायरेक्टली, तो ऐसा कोई ये नहीं है इसके लिए कि जगह है, ये एग्ज़ाम का है, ध्यान में रखिए, ये कोई जॉब का नहीं है, ये एग्ज़ाम के बारे में है। ओके, तो JRF और नेट एग्ज़ाम जो रहेगी वो रहेगा, और ये जॉइंट CSIR UGC की तरफ से कंडक्ट किया जा रहा है 2020 के लिए। जनरल कैंडिडेट के लिए आवेदन शुल्क है एक हज़ार रुपये, ओबीसी के लिए है पाँच सौ रुपये, एससी एसटी के लिए ढाई सौ रुपये, फिजिकल हैंडीकैप के लिए है ढाई सौ रुपये। ओके, पेमेंट किस तरह से होगा, तो फ़ी जो होगा वो ई चलान के माध्यम से भरा जाएगा एनी इंडियन बैंक ब्रांच से। तो इंडियन बैंक ब्रांच, अब यहाँ पे थोड़ा सा होता है, एक बैंक का नाम भी इंडियन बैंक है, क्या ये इसके बारे में है या इंडिया की कोई भी बैंक, इसके बारे में ये थोड़ा सा डाउटफुल है। Okay, when it is said Indian bank, आप लोगों को पता होगा bank of Maharashtra, central bank of India, state bank of India, इस, इसी तरह से एक बैंक ऑफ इंडिया भी है और एक इंडियन बैंक भी है। तो कृपया करके चेक कर लीजिए क्या इनको इंडियन बैंक का ही चाहिए या इंडियन बैंक बोलने के बाद जो सभी बैंक आती है जिनके मैंने नाम लिए है, S B I, bank of Maharashtra, I C I C I, इनका भी चलेगा। That is the point, you just check it out. Please go to the details of notification. Okay, online application की जो तारीख है वो शुरू हो, हो गई है 16 मार्च से। रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तारीख दी है 15 अप्रैल। फ़ी पे करने की अंतिम तारीख दी, दी है 15 अप्रैल। एग्ज़ाम डेट जो दी है वो 21 जून को, और admit card भी 21 जून के पहले अवेलेबल हो जाएगा। तो 16 मार्च से नोटिफिकेशन आ, आ चुका है, तो उसकी डेट शुरू हो चुकी है। रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि दी है 15 अप्रैल। फ़ी पे करने की भी अंतिम तिथि जो दी है वो 15 अप्रैल। इक्कीस जून को परीक्षा होगी इसकी। ओके, और उसके पहले 21 जून के पहले ये admit card आपको मिल जाएगा। अधिकतम आयु मर्यादा जो दी गई है वो है 28 साल, 1/12/2020 के हिसाब से। JRF के लिए जो है वो अधिकतम आयु मर्यादा 28 साल है, लेकिन लेक्चरर और नेट की एग्जाम के लिए, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट एग्जाम के लिए कोई एज लिमिट नहीं है। एज लिमिट सिर्फ JRF के लिए रहता है, जूनियर रिसर्च फेलो ऐसा कहा जाता है उसको। अधिकतम आयु मर्यादा दी गई है 28 साल। ओके, अब देखते हैं क्वालिफिकेशन क्या, कौन-कौन एलिजिबल है इसके लिए। एमएससी डिग्री है या फिर इक्विवेलेंट, लेकिन 55 मार्क के साथ चाहिए आपको फॉर जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। फॉर एससी एसटी के लिए एमएससी की डिग्री है तो 50% प्रतिशत भी चल जाएगा अगर गुण उसमें होंगे तो। इंटीग्रेटेड कोर्स और BE BTech B pharm MBBS candidate are also available for CSIR NET exam. ये बहुत बढ़िया चीज़ है दोस्तों, जिनका इंटीग्रेटेड कोर्स है जिसमें साइंस बैकग्राउंड और कुछ और भी है, या फिर बीई बीटेक बी फार्म है, या एमबीबीएस कैंडिडेट भी CSIR NET 2020 के एग्जाम के लिए, ये जो सॉरी 19 का जो 20 का ये दिया है इसके लिए एलिजिबल है। तो चलिए देखते हैं कौन से कौन से सब्जेक्ट्स का टेस्ट है। केमिकल साइंस के लिए है, CSIR किसके लिए कंडक्ट करती है। Okay, chemical science, earth, atmospheric, ocean and planetary science, इसके अलावा लाइफ साइंस, मैथमेटिक्स साइंस और फिजिकल साइंस इसके लिए भी है। आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है तो एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ अगर एग्ज़ाम सेंटर चेंज करना है तो उसी वक्त सिर्फ एक, एक लेटर आपको CSIR को दे देना है। ओके, हाँ, एप्लीकेशन मुझे इस एग्ज़ाम को बैठना है, इसका एप्लीकेशन ज़रूर चाहिए। ओके, तो ऑनलाइन अप्लाई करना है। कैंडिडेट्स का लॉगिन का लिंक भी दिया हुआ है, डाउनलोड का लिंक, नोटिफिकेशन का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। कृपया करके तुरंत उसको क्लिक करके अपना आवेदन भर दीजिए। और उम्मीद करता हूँ कि CSIR NET की इस, जो साइंटिफिक सब्जेक्ट्स के लिए ये जो वीडियो मैंने बनाया है ये आप लोगों को पसंद आया होगा। तो दोस्तों इसी बात पर लाइक करिए, साथ ही कमेंट डालिए, शेयर करिए इस, इस वीडियो को, क्योंकि ये सिर्फ एमएससी से संबंधित नहीं है, तो इंजीनियर और एमबीबीएस के जो है जिनके पास क्वालिफिकेशन है वो भी इस एग्ज़ाम को जा सकते हैं। ओके, और अब तक कि आप लोगों ने मेरा चैनल Wisdom Jobs सब्सक्राइब ना किया हो तो उसे कृपया सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।